मेरे साथ ही Rajasthan से आए हुए हमें गौरवान्वित करनी और मानवता के कल्याण में अपने आप को समर्पित करने के लिए आपको मैं योग विद्या का सबक सिखा रहा हूँ। योग विद्या का मतलब होता है कि जुड़ना। योग संस्कृत शब्द से आया है, जिसका मतलब होता है जुड़ना। योग भी बोलते इसको और जुड़ना भी बोलते हैं। तो इस विद्या में आपको तन, मन और आत्मा का मिलन होना चाहिए। शरीर से सबल, मस्तिष्क और बुद्धि से विचारवान, ज्ञानवान, सर्वशक्तिमान और अपने आप को प्रकृति पुत्र समझते हुए जीवन को समर्पित करना है इस पृथ्वी को खुशहाल करने के लिए। इस योग विद्या में जो कि बहुत ही प्राचीन सभ्यता संस्कृति से उत्पत्ति हुई, सबसे पहले जो परम योगी थे, परम गुरु थे, उनका नाम था महादेव, शिव शंभो हर हर महादेव, जिन्होंने हिमालय में योग विद्या खुद सीखा। इसीलिए उन्हें मैं यादि गुरु बोलते, यादि योगी बोलते। क्या बोलते? आदि गुरु, आदि योगी। और इसको पतंजलि ने बड़े ही सुनहले अक्षरों में एक सौ छियानवे पदों में लिखा, 196 एफोरिज्म। और पतंजलि ने इसको परिभाषित किया, डिफाइन किया। क्या कहा उसने? योगा चित्तवृत्ति निरोधा। क्या बोला? योगा हमारे चंचल मन को नियंत्रण में करने की कला है। और ये योगा किसी धर्म से नहीं जुड़ा है। जिस तरह मेडिकल साइंस आप पढ़ रहे हो ना, ये मेडिकल साइंस जैसा ही है। इसीलिए एक ही एक मेडिकल साइंस का पार्ट है जिसे हम योगा एंड नेचुरोपैथी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ये सत्य है। क्या है ये? ये धर्म नहीं है। मेडिकल साइंस कोई धर्म नहीं है। इसी तरह ये साइंस है योगा नेचुरोपैथी, इसीलिए इसको करने वाला वैज्ञानिक ही होता है। डॉक्टर भी एक वैज्ञानिक होता है मेरे भाई, तो इसको समझिए, इसमें जुड़ने की बात होती है। शरीर से सबल हो जाइए, मस्तिष्क से ज्ञानवान, विचारवान, बुद्धिमान हो जाइए। और जब शरीर से सबल हैं और मस्तिष्क से बहुत ही सर्वशक्तिमान हैं तो आप दुनिया में कुछ भी जीत सकते हैं। जिस व्यक्ति ने अपने बुद्धि को नियंत्रण में कर लिया, वही न्यूटन आइंस्टाइन बन गए, वही महादेव बन गए, वही पतंजलि बन गए, वही बाबा रामदेव बन गया। देखो, बुद्धि का आविष्कार करके वो हिंदुस्तान का अरबपति बन गया। शरीर से तो सबल है ही, धनवान भी बन गया, ज्ञानवान भी हो गया, विचारवान भी हो गया। तो आप इन महापुरुषों से प्रेरणा लीजिए। इसीलिए शरीर से सबल होने के लिए हम आपको आसना सिखाएंगे। क्या सिखाएंगे? और प्राणायामा, क्योंकि ये हमारा जीवन तभी तक चलता है जबकि प्राणवायु, जिसे ऑक्सीजन बोलते हैं, हम प्रशासन क्रिया से सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं प्राणायामा।
जो हम सांस लेते हैं, उसको किस तरह से सही ढंग से लें कि हमारे शरीर के हर अंग में, हर सेल में ऑक्सीजन जाए। तो बहुत सारी कलाएँ हैं, आप जानते हो आपके सिस्टम बॉडी के हैं, बारह से ज़्यादा हैं, जिसे हम बोलते हैं skeletal system, muscular system, cardiovascular system, nervous system, endocrine, lymphatic system, respiratory system, digestive system, reproductive system. तो आप लोग सीखे हैं अभी। तो सारे सिस्टम को हम आसना से मजबूत कर देते हैं। और जब हम कपाल भाती करते हैं प्राणायाम, तो सारों का एक्सरसाइज हो जाता है। तो ये संक्षिप्त विवरण है कि योगा से हमारे जीवन में क्या होता है। योगा से हमारे जीवन में शांति आ जाती है, क्योंकि हम सत्य के रास्ते पर चलते हैं। जहाँ सत्य है वहाँ शांति है, वहाँ संयोग है, वहाँ जुड़ना है। अगर हमारे दिमाग में कुविचार हो, काम क्रोध मद लोभ मोह ईर्ष्या द्वेष कलह हो, तो वहाँ शांति कहाँ से आएगी? तो इसीलिए दिमाग में हम अच्छी अच्छी बातें डालते हैं। इसीलिए पतंजलि योग में आठ अंग बताए हैं, अष्टांग योगा। पहला है यामा। पहला क्या है? यामा। यामा क्या होता है? अहिंसा, सत्या, अस्त्या, ब्रह्मचर्य, अपरिग्रह अपरिग्रह। दूसरा है नियमा। अपने जीवन में आप क्या करेंगे? अपने जीवन में आप स्वच्छा, स्वच्छ रहेंगे, मन वचन कर्म से पवित्र, संतोषा, संतुष्ट रहेंगे, तपस्या, तपस्या करेंगे, तपस्वी बनेंगे, कर्मयोगी बनेंगे, कर्मठ बनेंगे, लोभी लालची नहीं बनेंगे। वो बालक बोले थे, क्या नाम है बालक आपका? जितेंद्र। बोला कि हमको डिटैच होके काम करना चाहिए, फल जो भी मिले लेकिन कर्म करने की जिम्मेदारी हमारी है, पूरी दक्षता से हम काम करेंगे। तो संतोषा, तपस्या, स्वाध्याय, बोलिए स्वाध्याय। हम अपने आप पर भरोसा करेंगे, हम सीख लेंगे, फिर हम बार बार दूसरे से नहीं पूछेंगे, मुंह नहीं ताकेंगे, थोड़ा और बताओ और बताओ। जो भी आप सीख रहे हो मास्टरी कर लो, पारंगत हासिल कर लो, कला कौशल से पूर्ण हो जाओ। स्वाध्याय वो हो गया, सेल्फ स्टडी। और इसके बाद है ईश्वरा परिधाना। क्या होता है ईश्वरा परिधाना? का मतलब भगवान, अल्लाह और जैसे से नहीं है, प्रकृति के कानून कायदे को पालन करो, जो देश की कानून व्यवस्था है उसमें शामिल हो जाओ, जीवी के एमआरआई का कानून कायदा है उसको पालन करो, नियमों का पालन करना को बोलते हैं ईश्वरा परिधाना। बोलो, ईश्वरा का मतलब है ब्रह्मांड के नियम, देश के नियम, विश्व के नियम, संस्था के नियम को पालन करो। बताओ, जो कानून कायदे पालन करेगा वो हो जाएगा डिसिप्लिन। क्या हो जाएगा? अनुशासित हो जाएगा। जो अनुशासित है वो महान है। हमारे परम आदरणीय मानव रत्न डॉक्टर जी we Krishna Reddy हमेशा अनुशासन की बात करते हैं, सेल्फ डिसिप्लिन की बात करते हैं। डॉक्टर रमना राव सेल्फ डिसिप्लिन की बात करते हैं। अगर आप डिसिप्लिन है तो गलत करोगे क्या? गलत बोलोगे नहीं, गलत सोचोगे नहीं, गलत काम नहीं करोगे। विवेकानंद भी बोल के गए, बुद्ध भी यही बोला, सच्ची वाणी, सच्चा सोच, सच्चा कर्म, सच्चा व्यवसाय, सच्चे क्रियाकलाप, जो सच्चे रास्ते पर चलेगा उसको तकलीफ़ कभी होगा क्या? तो इसीलिए हम आपको ध्यान धारणा से इन सारे विचारों को मस्तिष्क में रखेंगे। आपका धन्यवाद करता हूँ, लेकिन आपको कुछ योगा पाँच सिखाया हूँ, कुछ सीखे क्या आप? अब वृक्षासना दिखाइए, हमको तारासना दिखाइए। तारासना, चंगुल पर खड़े हो जाइए। वेरी गुड, ये तारासना हुआ। तार की पेड़ की तरह सभी लोग खड़े हो जाइए। इससे क्या होगा, आपके बॉडी में बिल्कुल स्ट्रेट हो जाएगा, जो आपके ये जो ये पेट ये सब निकले हुए हैं सभी सीधे हो जाएँगे। ओके, दूसरा वृक्षासना दिखाइए, ऐसे वाला वृक्षासना, बैलेंस करिए। वेरी गुड, वेरी गुड। बालक नाम क्या आपका?
योगेश।
योगेश। ये योगा, योगा के गुरु योगेश महादेव है खुद। खड़े होइए, खड़े हो, बैलेंस, वाह वाह, बहुत अच्छा। ये हो गया। वीरभद्रासना दिखाइए, वीरभद्र भद्रासना दिखाइए, दोनों हाथों को। वाह वाह वाह, ओके। अभी हम लोग खड़े हो जाएँगे, सीधे हो जाइए और होम चैंटिंग से योगा का अंत करेंगे। बोलिए ओ, बोलिए। देखिए तीन सब, तीन अक्षर से बना आ, कैसे बना? आ उ हम्म। देखिए मेरी तरफ आ और यहाँ ध्यान लगाइए, यहाँ आपका जो ये है ना अजना, इस पर केंद्रीभूत करिए और ब्रह्मांड को देखिए अपने नज़र में, या ओम, ओम को दिमाग में रखते हुए ओम का उच्चारण करिए। ओम। असदो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्युमामृतं गमय। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वभद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ॐ शांति शांति शांति। नमस्ते। नमस्ते का मतलब समझ लीजिए। नमस्ते का मतलब है कि आप प्रकृति के पुत्र हैं और आप में प्रकृति की सारी शक्ति समाई हुई है। हम आप शरीर, ये जो हड्डी, अस्थि पंजर और मन से बना शरीर है, इसको नमस्ते नहीं बोलते। आप में जो ब्रह्म शक्ति है उसको मैं सत नमन करता हूँ। इसीलिए योगा में हम नमस्ते बोलते हैं। क्या बोलते हैं बालक? योगेश क्या बोलते हैं हम?
नमस्ते।
नमस्ते कैसे बोलते हैं? हाथ जोड़ के बोलो।
नमस्ते।
नमस्ते।
नहीं नहीं वैसे नहीं। नमस्ते का मतलब ये पूरा ज़बरदस्त ऐसा सीना तारो दबाओ इसको। हाँ ऐसा देखो नमस्कार आसना भी एक होता है। देखो इसको नमस्ते बोलते नमस्ते का मतलब योगेश क्या हुआ? कि आप में जो ब्रह्म शक्ति है जो ब्रह्मांड की शक्ति छुपी हुई है जो प्रकृति की शक्ति है उसको हम सत नमन करते हैं। समझ गए नमस्ते क्या होता है? इसीलिए सुप्रभात गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून ये सब बोलिए लेकिन योग विद्या में हम केवल नमस्ते बोलते हो।
नमस्ते बोले।
नमस्कार नहीं। अरे याद कर लो गुरुजी आप तो खुद हमारे गुरु हैं। नमस्ते हाथ जोड़ के। फिर गर्दन झुका के नहीं सीना तान के। योगा आपको स्वावलंबी बनाता है प्रावलंबी बनाता है योगा आपको कौशल पूर्ण बनाता है सर्वशक्तिमान बनाता है झुकने की बात नहीं सिखाता है। ओके? ओम शांति शांति शांति। नमस्ते धन्यवाद thank you thank you.